हेलो गुड मॉनिक स्टूडेंस आज से हमारा एक्जाम के बाद आला निवस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है तो इस बार आपके एक्जाम नहीं थीलनेकिन अब थोड़े दिन में एरेंज की जाएगी सो हमने जहां तक चाप्टर हुल किया था वहीं से स्टार्ट करेंगे कि तो यह तारे क्या सेंस है एंइमल्स के अंदर बीदिफएंट डिफरेंट डिफरेंट टाइपकी सेंस होती हैं जैसे हमारे एंदर है वैसे हमने डिस्क knit ov वोग्रूप में रहती है, हो कहीं पर फैर्शन के तो वसके उसे मॏत हैज तो इसे इसे पुछ पूल मीलता है, तो और उसे खिन रीड करेंगे देंड करेंगे आपने टेक्सबूक पेज नुम्बर सिक्स हमें जो क्वेशन आंसर से वह हम टेक्सबूक में सौरी वार्क बूक में डिस्कस करेंगे लेकिन यहां पर चेप्टर करेंगे Most of the birds have their eyes on either side of the head Most of the birds होते हैं जिसके जो ears होते हैं वो उसके head के दोनों side होती है Their eyes can focus on two different things at a time क्यों ऐसा होता है क्योंकि देखो यहां पर दिया हुए for example इसका head है और दो eyes on either side है क्योंकि वो एक ही time पर दोनों जगह पर focus कर पाते हैं इसलिए when they look straight ahead both their eyes focus on the same object जब वो straight देखते हैं तब भी वो उसके दोनों आखों का focus एक ही जगह पर होता है और जब वो straight नहीं देखते हैं तो उसकी आखों का focus होता है वो different different place पर होता है you must have seen birds moving their neck very often आपने देखे ही होंगे do you know why birds are doing this ऐसे क्यों करते हैं दोनों side पर अपने neck को क्यों हलाते हैं most of the birds eyes fixed and cannot move ऐसे क्यों होता है वो क्यों neck गुम आते हैं क्योंकि most of ऐसे birds हैं जिसकी eyes क्या होती है fixed होती है जैसे हमारी eyes गुम सकते हैं move कर सकते हैं वैसे नहीं कर सकते हैं इसलिए उनको अपने neck को move करके देखना पड़ता है so the birds have to turn their heads to see around इसलिए वो अपना head इदर उदर move करते हैं और देख सकते हैं हर जगह पे यहां पर आपको दिये हुए looking with one or both sides close your right eye and cover it with your hand आपको यह activity आपके घर पे करनी है okay कि आपको अपने एक आँख बंद करनी है और दुसरी एक आँख से और दुसरी आँख से right side देखना है and same distance पे यह सब आपको अपने घर पे करना है perform करना है okay और ना समझाए तो पूछ सकते हो some birds like kai